कि तो आजकी हमारी स्क्लास में बहुत ही अच्छी त्रिक्स जो है आपके साथ हम डिसकास करने वाले हैं तो मेरे पास एक data है जो कि मैं आपको दिखा रहा हूं यह मेरे पास टेटा है अब इस data में च्छोटी शी प्रब्लम है और छोटी की प्रप्लम में है कि यहां पर quantity MRP quantity MRP quantity MRP ऐसे दिया हुआ है कि यहां पर जो है प्रोड़क्ट है है और यहां पर जो प्रोड़क्ट है हमारा कि एमारा प्रोड़क्ट 1 हो गया प्रोड़क्ट टू प्रोड़क्ट टवी प्रोड़क्ट फोर इस तरह से हमारे प्रोड़क्ट कि झाल तो कैसे हमें करना किया है कि इसे हमें खतंब वा एक करेंगे यहां पर हम टोटल लिखेंगे और हमें को और फिर इस मुल्टिप्लाइ नहीं को आगे के तरह ड्राइक करेंगे और इसको बोल्ड करने कि ताकि हमें पता रहे कि इस देटा लेकिन यह क्या है कि मेले पास ऐसे बहुत सा डेटा है तो इसमें हो सकता है कि तीन सो हो सकता है चार सो तो इसको हम कैसे करें कि मैनूल आप करने जाएंगे तो यह आपके घंटों का काम है अब चलिए इसको हम कैसे इसको एजली करते हैं है तो हम सबस्क्राइब मारें तो हम क्या करेंगे सबसे लास्ट में एक स्रिया लंबर का कॉलम एड़ करें और मैं देख रहा हूं कि मुझे हर दो रों के बाद हर दो हुआ हम दो और ने के प्लास बरतीं न याकंत हो चुका है समया में औरrick कर्एकिक हचर दो बार दो बार रिपीट हो चुका है अब मुझे क्या करना है यहेपेट करना है यह हर नम्बर दो बार सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने के लिए हमें जरुद पढ़ेगी यहां पर एक सिक्वेंस नंबर और सिक्वेंस नंबर मुझे सब्सक्राइब करेंगे उपर वाला में प्लस वन कर देंगे तो आप देखेंगे कि हर नंबर दो बार रिपीट हुआ कैसे हुआ कि इसने उपर वाला में प्लस वन किया फिर इसने दूसरे वन पर प्लस वन किया उसके वाएं ऐसी तीसे पर किया ऐसे चौते पर किया इससे हमारा हर नंबर दो दो बार रिपीट हो गया क्लिर है हम इस नंबर को कॉपी करता हूं और यहां भी वैलू टेस्ट कर देता हूं है एक्षर तो हमनी हां हर नंबर को दो दो बार रिपीट कर दिया हुआ है और रिपीट करने के बाद हम मुझे यहां पर एक ब्लैंक रो इस तरह से इंसर्ट करना है तो कैसे करें तो इसके लिए हमने नीचे तो यहां पर हम 32 नंबर को मैं लिखेंगे लेकिन नंबर सिस्फ वन टाइम होगा ट्वाइस नहीं होगा तो 32 नंबर को हमने रिपीट कर दिया अब लॉजिक क्या करता है कि हम सिरियल नंबर को कॉर्डिंग सॉट करेंगे तो यह दो तो वन होगा पर नीचे वन है उठके इसके इस वन के नीचे आ जाएगा कुछ इस तरह से तो यह जो आएगा तो पूरा रखुआ रो लेके आएगा तो रोज तो इसका ब्लैंक है तो ब्लैंक लेकिए आगया पुछली करके दिखाते हैं हमने स्लेक्ट किया और हम चले गाएं सौर्टन फिल्टर के कस्तम सौर्ट में और यहां हमने स्रिया नंबर को सेलेक्ट करके ओके कर दिया अब यहां पर देखिए एक एक नंबर यहां आपके सामने हर एक दो के बाद एक ब्लैंक रो इंसर्ट होगा अब यहां में साथ प्रब्लम है कि मुझे यहां टोटल लिखना है अब मुझे टोटल हर एक इस नेम वाले कॉलम के हर एक ब्लैंक सेल में टोटल लिखना है कि मेरा इस तरह से कंट्वीवर्स है कि यहां पर क्वांटिटी अमर्बी प्रिया टोटल तो अगर हम मैनुवल यहां पर लिखते हैं और लिक किसको बोल्ड करते हैं तो इसमें काफी टाइम लगेगा हम चाहते हैं कि एक सॉट में हो जाए को कि फिलहाल तो सतरस्ती है लेक कि मिचे तक करें के सको हमकं ने स्था करिया उसके ऑद हम वाइly एंडि युट के अंदार और इस गोटू स्पेशल के अंदर हमी हां ब्लाइंग को स्था करेंगे और ज्सट्ड को स्था ऊमी जैसा को स्था को ब्लाइंग किए आपका। हो गया में यहां पे लिखूंगा टोक्म टोक्त लिखने के बाद यहां पे हमें oh और नहीं करना है कजित जैसे हमें खिल गिया कर्स्कettes किया जो भी बलैंग सेले सब पर टोटल हो गया कि इसका इसका क्या था तो कि एक है में सेलेक्ट करके कुछ भी नंबर लिखे नॉर्मल इंट नॉर्म इंटर मारते हैं नॉर्मल इंटर आपके वह नीचे चलाता है लेकि इसी मिआ अगर वे तो जितना एरिया में अपका डेटा है उस पूरे में कॉपी-पेस्ट हो जाता है तो सेम प्रसीजर हमने यहां भी अपनाया हुआ है यह कॉपी-पेस्ट हमारा हो गया अब मुझे क्या करना है अगली कॉपिक में कि इस ब्लैंग से लिको कि फॉर्मुली लगाने है अच्छा बिनोंची आ रहे हैं अब बंदोंची प्रॉल्म हो गिदिक्या कि हलो बिनोंची आप मुझे सुन पा रहे हैं कि मिनोंची मीट है आप अपने को यह सब्सक्राइब लैप टॉप एकदम डिच्छ हो गया था नो यह जास्क अधर ठीक है चलिए अब आगे बढ़ते हैं यह हम बात करेंगे अपनी इस डेटा में कि जो जो एरिया ब्लैंक है उस पे मल्टिप्लाई करने जो जो एरिया हमारा ब्लैंक है उस पे हम मल्टिप्लाई कैसे करें है तो यहां पर हमने क्या किया कि ऐसे यां और वंई बाई वन मल्टिप्लाई करेंगे और फिर तोड़ा सब्रूंब्ल ऑप्र ना यहां पर डालना है तो कैसे डालने तो हमने क्या कि सबसे पहले डेटा को स्लेक्ट कर लिया यह डेटा सुलेक्ट करने के बार हम वापस मॉर्फ से चले गए कहां पर यहां पर ब्लाइंग से सेम उसी तरह जैसे अपने यहां पर टोटल डाला यह तो जितने ब्लाइंग्स हैं गईए बाकी ब्लेंग जो है इसा प्लैंग भी सलेट हो जाए कि तो पैदे आपना एरिया सलेक्ट जबर ऑदें проблем में फॉर्मूलाइब है कि उप्रवाले को मुल्टिपलाई करना है कि निचियत भाले से प्रेस संब पर सिटोछेय से और स्कूप्तोज उसरी 2007 बोल्ड भी कर देते हैं बट मैं यहां पर बोल्ड नहीं करना चाहता क्योंकि मैंने टोटल को बोल्ड नहीं किया था छुट गया था हम बोल्ड करेंगे कंडीशनल को बोल्ड करना है ठीक है तो यहां पर हम कंडीशनल फॉर्मेट्टिंग लगा के हम टोटल के अकॉर्डिंग इसको बोल्ड और अंडरलाइन करना चाहते हैं ताकि हमें दूर से देखने हैं पता चले जाए कि यह टोटल्स हैं मुझे पता सब्सक्राइब तो इस केस में क्या करेंगे इस केस में हम एक सिंगल सेल को करसर रखेंगे और चले जाएंगे कंडीशनल फॉर्मेटिंग के अनंदर और कंडीशनल फॉर्मेटिंग में हैं यहां हमारे पास है यूस फॉर्मूला टू डिटर्माइन और यहां पर जो हमारी जो तो यहां क्या करेंगे ? इज इकोल टू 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 पिर यहां हम फॉर्मेट सेल में जाएंगे और यहां फॉर्मेट सेल में आने के बाद हम क्या करेंगे बॉर्डर में हम यहां नीचे कर देते हैं कोई और कलर चाहिए तो मालेज़ यहां पर वाली कलर देते हैं और बोल्ट कर देते हैं साइज बढ़ाना है तो साइज हम इसकी बारा कर देते हैं नहीं साइज नहीं बढ़ा सकते हैं और इसको हम कि यहां हम करेंगे और यहां पर करसर रखेंगे फॉर्मेट पेंटर को लेंगे और बाकी जो आपकी डेटा है उसके नीचे इसको पेस्ट कर दीजिए ठीक है सर अब इसमें नीचे वाला आप्सर नहीं आया क्योंकि यहां पर निसके मिनिए आमने सिलेक्शन नहीं किया रहा इस खारण से इसको कॉपी मैंनोली पर कर दीए तो देखा हमने धंटों काम को कैसे से केंडों में कर दिया हमार इस एक्जांपल से कि लिए सब्सक्राइब करूं चलिए अब इसी काम को हम तरह सा कॉलंबाइज करते हैं हमने भी रोबाइज कर लिया इसी काम को कॉलंबाइज करते हैं तो अब मुझे क्या करना है यहां पे हर कॉलंब के बाद एक ब्लाइंग कॉलंब इंसर्ट करना है उसका यहां पे परसेंटेज हेडिंग देना है तो हर एक कॉलम के बाद एक ब्राइंग कॉलम इंसर्ट करना है, तो कैसे करीं इसके लिए? तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको एक रो इंसर्ट करनी है और यहां पर आपको अपने रो नंबर को दे देना है, रो इंसर्ट किजिए, रो नंबर को दे देना है, फिर इसी र 生 home दो बस बार रिपीट कर दिए उसके बाद हम इसको स्टरक्ट करते हैं और स्टरक्ट करने के भाद इस पर देखिए हमने नेम को स्लेक्ट नहीं किया है इसको मत किजीगा स्लेक्ट वहना यह भी आपका मुँऊ है और स्वाइब हो जाएगा यहां से हम जाएंगे स्कस्ट शॉट में अब बलें स्वाइब टू राइट होता है तो यह डॉप टू बॉटम होता है मैं लेफ स्वाइब करेंगे जैसे आप करेंगे यह आपका 123 वाला जो नंबर था वह भी स्लेक्ट हो जाएगा अब मैं यहां पर जो पहले हेडिंग्स आते थे उसके जगहां पर रोवन टू थी आ रहे है तो मैंने रोव वन को स्लेक्ट किया और जस्ट पेश्ट ओके हमने छोटी सी गलती की हमने हैं यहां हेडिंग नहीं डाला तो चलिए हम यहां हेडिंग डालते हैं और दूबारा इसको शौट करते हैं क्योंकि हैं ना डालेंगे तो बारबार हेडिंग डालना मुस्किल हो जाएगा कि यहां पर हम आते हैं वापास कस्टम इसमें कस्टम शॉर्ट और कस्टम शॉर्ट में हम रोव नंबर वन को सब्सक्राइब ऑप्षिन पास हर एक कॉलम के बाद एक ब्लैंक कॉलन इंसर्ट हो गया है क्लियर है कि अब तो सेम यहां पर करना चाहते हैं इसका परसेंटेज निगालना तो सेवेंटी सब्सक्राइब हर मंद का तार्गेट है तो मैं चाहता हूँ हर मंद का यहां पर सेवेंटी टार्गेट यहां पर श्रू हो जाए तो कैसे होगा तो हमने यहां पर अपने डेटा को सेलेक्ट कर लिया और अब उसी में थोट की कुछ करेंगे तो इससे पहले हमने रो के लिए किया है हम क्या करेंगे यहां पर हम जाएंगे करेंगे उसके बाद जितने ब्लैंक से हो सेलेक्ट होगा है दैन जस 55 डिवाइड बाई 70 और यहां पर हम जस्ट कंट्रोल एंटर यूज प्रेस करेंगे सारा आपका देखिए कंवर्ट हो गया दिवाइड हो गया दैन परसेंटेज में किलिप किजिए आपका परसेंटेज कि इसके लावा कोई फॉर्मेटिंगद्ध करना चाहते हैं तो आप सकते हैं कंडीशनल फॉर्मेटिंग करना चाहते तो यहां हम दे सकते हैं जो ग्रेथर दैन वन है वह हाइलाइट हो जाए मतलब और फिससे ग्रीन से इस तरह की कि कर दिपर दी और हमारा रिपोड्ट आ तो हमने अभी जो है हो मेनवार को मैंने खतन कर दिया राइट अब आपको क्या करना है सर इंसर्ट के लिए आपको जो में कल पिवट टेबल की रिकॉर्डिंग वेजी थी आइप लिए लगता आप लोग ने उसको देखा होगा तो मैं आप सरी क्रेस्ट करूंगा कि उन डिक देख लेंगे तो सीखना सही रहेगा और विनोच जी आज आप प्रासा जॉइन में दिक्कत होगी थी क्लास में जॉइनिंग करने में आपको तो आज की रिकॉर्डिंग आपको भी पंदरस से 20 मिनट में मिल जाएगी ठीक है तो कल मिलते हैं पिवर्ट टेबल हम कल स्टार करने लेकिन बिफोर स्टारिंग पिवर्ट टेबल उस्ती रिकॉर्डिंस देख लेख लेगा